हाय एवरीवन, आप सभी लोगों का चैनल में स्वागत है। आज का जो मैराथन सीरीज़ है it is related to your unit three. Unit three से literary forms and terms से ही रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, तो आज इनको देखते हैं। आ, सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बोलूँगी कि पहले आप सारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बने गए हैं। So don't miss any question, क्योंकि हर एक क्वेश्चन को बड़े डिटेल से समझाया जाता है, मेहनत की जाती है आपको समझाने के लिए, तो इसको ज़रूर देखा करें। और जब जो लोग अभी तक सिर्फ देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो this is a humble request to those कि आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगती हैं, हेल्पफुल लगती हैं। और जितना ज़्यादा हो आप जल्दी से जल्दी इस चैनल को वन थाउजेंड तक लाइए पहले, फिर उसके बाद आगे इसको और एक्सटेंड कीजिए। एंड यस, जहाँ जिस रीच इसकी बढ़ाइए maximum to maximum, this is a request. चलिए चलते हैं आप आगे फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं विदाउट वेस्टिंग मच टाइम। पहला क्वेश्चन है, epic of growth is called. देखो एपिक ऑफ ग्रोथ को क्या कहा जाता है, तो पहले तो मैं आपको समझा दूं कि एपिक होते कितने टाइप के हैं। देखिए एपिक हमेशा याद रखिए, एपिक दो टाइप के होते हैं। These are of two types. Later the questions are been asked, पीछे इसके पीछे फिर क्वेश्चंस भी हैं। दो टाइप के एपिक्स होते हैं, एक होता है आपका फॉल्क एपिक, एक होता है आपका फॉल्क एपिक और एक होता है आपका you can say literary epic. Literary epic, ये दो प्रकार के क्या होते हैं, एपिक होते हैं। अगर हम एपिक की बात करें तो क्योंकि वो बोल रहा है कि एपिक ऑफ ग्रोथ, तो एपिक ऑफ ग्रोथ जो होता है वो होता है फॉल्क एपिक। ये जो फॉल्क एपिक है ये क्रिएट किया जाता है और इसको डेवलप किया जाता है ओरल ट्रेडिशन से। मतलब ओरल ट्रेडिशन का मतलब क्या है, जैसे स्टोरी है, जैसे आप बैलेट पढ़ते हो ना, जैसे इसमें स्टोरीज बताई जाती है हीरोज़ के बारे में, फिर उसको गाना गाया जाता है। जैसे कभी कोई फीस्ट दे, फीस्ट दावत हो कुछ हो, तो वहाँ पर उन हीरोज़ के बारे में उनके गा, गाँव गीत को गाया जाता है उनके लिए। और जनरेशन मतलब ऐसा नहीं है कि एक नहीं, ये generation to generation pass on होती है। जैसे हमारी जो दादी लोग थे, दादी के बाद दादी के भी जो दादी लोग थे उन्होंने सुनी होगी, फिर उन्होंने हमें सुनाई, फिर हमने अपने आने वाले जनरेशन को सुनाएंगे, हमारे आने वाले जनरेशन द कमिंग। तो this is the way how the story is been moving eventually. और ये चीज़ें जो हैं, ये स्टोरी जो है ये ओरली बोली जाती हैं और From story to story until तब तक जब तक कि इसको लिखा ना जाए, क्योंकि इसको लिखा नहीं जाता, ये सिर्फ बोली जाती है और इसी को पीढ़ी दर पीढ़ी बोला जाता है, तो उसको कहते हैं फॉल्क एपिक। आई होप ये क्लियर हुआ होगा आपको। तो एपिक ऑफ ग्रोथ क्या है? Folk epic. नेक्स्ट क्वेश्चन है the dash epic is the epic of growth. देखिए वही क्वेश्चन आ गया। For it's made of many folk poems. देखिए बहुत से फॉल्क पोएम्स के लिए, करंट स्टोरीज़ के लिए, लेजेंड्स के लिए, बैलेड्स के लिए। अभी मैंने आपको इन अ नटशेल पूरी एक्सप्लेन कर दी है कि ये ओरल ट्रेडिशन है, एक के बाद एक के बाद हीरोज़ की कहानियों को, गाथाओं को जैसे बैलेड्स में गाते हैं ना, लेजेंड्स की बातों को बताते जाना। जैसे हम अभी महात्मा गांधी जी के बारे में बता रहे हैं तो आने वाला जनरेशन भी उनके बारे में बताएगा। तो this is the way how the story is been passed on. तो यही क्या कहलाई जाती है, सिर्फ बोली जाए जाती है, that is known as folk epic. अब फॉल्क एपिक जो है वो होता क्या है ये भी याद रखिए। यहाँ पर फॉल्क एपिक लिख के तो नहीं दिया ऑप्शन आपको, लेकिन फॉल्क एपिक हमेशा ऑथेंटिक होती है, इट्स ऑथेंटिक, रियल. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number three, third question है आपका epic of art is. Epic of art किसे कहा जाता है? तो आर्ट, कला, कला मतलब जो लिखा हुआ रूप में हो, लिखित में हो। हमने एपिक ऑफ ग्रोथ कहा, याद रखना आप, ध्यान देना, लिख लीजिए चाहे। एपिक ऑफ ग्रोथ तो आपका फॉल्क है क्योंकि वो सिर्फ बोली जाती है, लिखी नहीं जाती। जो लिखी जाती है एपिक ऑफ आर्ट, उसे हम बोलते हैं literary आर्ट, literary एपिक कहते हैं उसे हम। तो वो literary एपिक क्या है? तो एपिक ऑफ आर्ट एक्चुअली क्या है? It is a conscious purpose of the poet. Conscious का मतलब होता है सचेत, सचेत। अब ये क्यों होता है थोड़ा इसको समझा देते हैं आपको। एपिक ऑफ आर्ट की अगर मैं बात कर रही हूँ तो इसको हम यूजुअली literary एपिक कहते हैं। ये एपिक वो होता है जो किसी की कॉपी करता है परंपराओं, जो जैसे फॉल्क, जैसे मैंने आपको आगे बताया कि फॉल्क एपिक जो होता है उसमें हीरो के बारे में बताया जाता है, ट्रेडिशन टू ट्रेडिशन चलता है, तो उन चीज़ों को यहाँ पर लिखित रूप में लिखा जाता है, इसको शेप किया जाता है इन अ रिटर्न। तो ये जो literary एपिक्स होते हैं ये इनको और थोड़ा सा पॉलिश कर देते हैं। अब ये नहीं कि वो पॉलिश का मतलब है थोड़ा रिफाइंड कर देते हैं, स्पष्ट बना देते हैं जिसे हम कोहेरेंट कहते हैं, और कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर और स्टाइल बना देते हैं जो कि कंपेयर किया जा सकता है। <clears throat> जब उसको कंपेयर करें फॉल्क एपिक से तो इस फॉर्मेट में इसको लिखा जाता है। जो जो literary एपिक्स हैं वो रिजल्ट है किसका, कि पोइट की प्रतिभा, पोइट ने उसको किस प्रकार से लिखा है वो उसकी कला को बताता है। इसीलिए that is why they have, इसीलिए हम कहते हैं इसका बहुत बड़ा महत्व होता है literary पॉइंट ऑफ व्यू से। तो I hope epic of art आप समझ ही रहे हो।
एपिक, एपिक तो आप जानते ही हैं, है ना। एपिक क्या है? I know you must be knowing epic, महाकाव्य। और आर्ट क्या है? कला। तो महाकाव्य लिखने की कला, उसी को हम बोलते हैं literary एपिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Let's move on to the fourth question. एक मिनट, फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। अ मॉक एपिक एस, ये मैंने आपको पढ़ाया भी था इन द लास्ट वीडियो, जो इससे रिलेटेड हो। जिन लोगों ने अभी तक पहली वीडियो मैराथन नहीं देखी हो literary फॉर्म से, वो उसको भी देख लीजिएगा। ये उसके बाद नेक्स्ट पार्ट है। तो मॉक एपिक क्या है? मॉक एपिक एक पैरोडी ऑफ रियल एपिक है। पैरोडी तो आप जानते ही हैं, हास्य। पैरोडी का मतलब होता है हास्यपूर्ण व्यंग। तो किसी भी महाकाव्य का मॉक एपिक क्या है? हास्यपूर्ण व्यंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, fifth, which of the following is a mock epic. अब इसमें मॉक एपिक कौन सा है? तो आपने the rape of the lock पढ़ी है, तो रेप ऑफ द लॉक आपको स्टोरी पता है, बाल काटने पर, वो एक मॉक एपिक है, ठीक है। अलेक्जेंडर पोप के बारे में जब पढ़ा होगा तो आपको, आप, आपको याद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, it is relate, the question is related to it, so I am not going to explain it further. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन वही आ गया, one of the following poet has written the mock epic, identify. अब मॉक, मॉक एपिक कौन सी लिखी है? इसी ने लिखी है, पोप ने लिखी है, अलेक्जेंडर पोप ने, और वो कौन सी है? The rape of the lock, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इसी से रिलेटेड आ गया क्वेश्चन ऊपर वाला बन गया, नेक्स्ट क्वेश्चन बन गया इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ चलते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन है, the rape of the lock is written in, इसको किस फॉर्म में लिखा गया है? तो इसको हीरोइक कपलेट में लिखा गया है। इसको याद रखिएगा, इसको हीरोइक कपलेट में लिखा गया है। इसको समझाने की ज़रूरत नहीं, हीरोइक कपलेट भी मैंने आपको समझा रखा है, बहुत वीडियोस बनाई हैं उनमें मैंने डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया है। द वन जो मेरी वीडियोस लगातार देखते आ रहे होंगे उनको इस चीज़ का बड़ा ही क्लियर हुआ होगा व्हाट इज़ हीरोइक कपलेट, है ना। तो और जो लोगों ने अभी तक नहीं देखा तो वो जाके उन वीडियोस को प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। नेक्स्ट है आपका eighth question, the mock epics, the mock epics are, are written for the purpose of. अब ये जो मॉक एपिक है इसको लिखने का कारण क्या है? ऑब्वियस सी बात है, इसका जो पर्पस है वो यही होगा कि भाई इसको हास्यास्पद बनाया जाए, व्यंग्यात्मक बनाया जाए, है ना। तो इसको बनाया जाता है इन अ सटायराइजिंग, मतलब हास्यास्पद या व्यंग करने के माध्यम से ही बनाया जाता है इसको। इसमें जो अगर हम बोले literary डिवाइसेस अगर पूछ लिया जाए कभी-कभी कौन-कौन से यूज़ करते हैं ज़्यादातर, तो आयरनी यूज़ कर लेते हैं, एग्जैगरेशन यूज़ कर लेते हैं, सार्कज्म कर लेते हैं। सार्कज्म का मतलब आप जानते होंगे कटाक्ष, आयरनी व्यंग, एग्जैगरेशन मतलब बढ़ा चढ़ाकर। एक्सटेंसिवली इसमें इस चीज़ों को यूज़ किया जाता है जिससे इनके अंदर एक सटायरिक इफेक्ट प्रोड्यूस हो, व्यंग, व्यंग रूप आ जाए। ओके, और, अ, बस यही है। इसमें नोटेबल पॉइंट्स क्या करते हैं, सटायर करने की पूरा आइडियाज़ और कंडीशन उसी प्रकार से ला लेते हैं। तो this is the purpose of making mock epic. Next question है इसका question number ninth, the battle of books.
The battle of books is one of the finest and the greatest of the, अगर पूछा जाए द बैटल ऑफ बुक्स, ये सबसे फाइनेस्ट और ग्रेटेस्ट मानी जानी क्या है? मॉक एपिक है। This is also a mock epic. क्यों मॉक एपिक है मैं इसको समझा दूं। ये एक शॉर्ट सटायर लिखा गया है, ध्यान देना, पेपर पेन लेके बैठा करें। ये एक शॉर्ट सटायर मतलब व्यंग करने वाला एक वर्क है, लिखा गया है किसके द्वारा? जोनाथन स्विफ्ट के द्वारा। जोनाथन स्विफ्ट जी के द्वारा ये लिखा है, डब्ल्यू एफ I Swift ने लिखा था इसको, और इसको पब्लिश किया था एक, इसका एक कुछ हिस्सा प्रीफेस के फॉर्म में। कौन से वर्क में? To his a tale of a tub, याद हो, a tale of a tub, ठीक है। 1704 में ये वर्क आया था, इसमें इसने इनका प्रीफेस को ऐड किया था। और ये डिपिक्ट, ये ये दर्शाता है कि लिटरे लिटरल बैलेट बैटल जो था वो एक्चुअली में वो बैटल किसके बीच में था, युद्ध किसके बीच में था, किताबों के बीच में। और राजा कौन था यहाँ पर? राजा थी लाइब्रेरी। तो कहने का मतलब है एक लाइब्रेरी में बुक्स और लाइब्रेरी जो राजा है उसके बीच में युद्ध चल रहा है। और युद्ध इस प्रकार से चल रहा है कि आइडियाज़ हैं और ऑथर है, आइडियाज़ है, विचार है और ऑथर है, वो स्ट्रगल कर रहा है अपनी सुप्रीमेसी को दिखाने के लिए कि मैं कितना सुप्रीम बन सकता हूँ। तो that is why it was it was a very refined work और ये एक मॉक एपिक था। तो I hope आपको समझ में आया होगा। It is your mock epic the battle of books. लिखा किसने है अगर पूछ लिया जाए, जोनाथन स्विफ्ट ने इसको लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, that is your question number tenth. देखिए, lyric is derive from the Greek word. Lyric को डिराइव किया है ग्रीक वर्ड से, तो उस ग्रीक वर्ड का नाम क्या है? लिरिक आप जानते हैं, लिरिक का मतलब होता है गीत, ठीक है। और इसको ग्रीक वर्ड से आ, निकाला गया है, डिराइव किया गया है, और वो ग्रीक वर्ड जो है वो है आपका लाइरिकॉस। It is lyrikos. लाइरिकॉस का मतलब क्या होता है? लाइरिकॉस का मतलब होता है, आ, इसका मतलब होता है सिंगिंग टू द लायर। लिख लीजिए चाहे, singing to the lyre, L Y R E, lyre. Lyre किसे कहा जाता है ये भी मैं बता दूं, वैसे इसके आगे भी क्वेश्चन है बट डजेंट मैटर, मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। <clears throat> लायर वीणा को कहा जाता है। लायर इज what? Lyre को कहते हैं हम वीणा। L Y R E, lyre है वीणा।
ठीक है, तो वीणा को लायर, तो कहने का मतलब है गाना गाना वीणा के साथ, <clears throat> तो उसका मतलब है लाइरिकॉस, जो कि ग्रीक वर्ड से निकल के आता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिरिक्स इज अ ग्रीक। अब आपको मैंने बोल ही दिया लिरिक्स ग्रीक क्या है, एक सॉन्ग है, एक गीत है। गीत मैंने लिरिक को आपको बता ही दिया, लिरिक का मतलब गीत। Lyrics was sung with a musical instrument. अब ये जो लिरिक्स गाए जाते थे ये किसके साथ गाए जाते थे, आपको मैंने अभी ऊपर बता दिया, लायर के साथ। लायर क्या है, वीणा है। वीणा कह लो या फिर इसको सिथेरिया भी कहते थे, सिथेरा। लायर, या अगर लायर ना दिया हो, अगर सिथेरा दिया हो तो that is also same, cithara, lyre या सिथेरा। आई होप ये क्लियर वे हो रहे होंगे आंसर आपको साथ ही साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number thirteenth. Lyric is an expression of. देखो लिरिक क्या है, जो ये गीत हम गाते हैं वो क्या है, वो किसी भी इंसान का अकेले का इमोशन है, भावना है, एक प्रत्येक व्यक्ति की भावना है जो वो उसको गीत के रूप में गाता है। The test of the good lyric is, अगर हम बोले गुड लिरिक को अगर टेस्ट करना हो तो उसका क्या है, उसको ये देखो कि उसका गीत में कितनी सिंसियरिटी है, कितनी ईमानदारी है। <coughs> नेक्स्ट चलते हैं question number fifteenth. A short, a short singer, a short singing poem which expresses a single emotion, usually personal, it is known as. देखिए एक छोटी सी पोएम जो एक सिंगल इमोशन, एक इमोशन देती हो इंसान का जो उसका पर्सनल हो। अभी हमने ऊपर करा the lyric is a expression of single emotion, single emotion बोला ना, तो वही घुमा के इसको क्वेश्चन को क्या पूछ लिया उसने, उसने डेफिनेशन दे के आपको पूछ लिया है। तो क्वेश्चन पूछने के तरीके बदल सकते हैं but the answer will be same. तो इसका मतलब है लिरिक। ये मैंने ऊपर समझा दिया आपको। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे चलते हैं। Who regards Shelley as the perfect singing god? कौन बोलता है ये शैली को कि द परफेक्ट सिंगिंग गॉड? तो आपको याद होना चाहिए ए सी स्विनबर्न, ए सी स्विनबर्न कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is an important element of lyrics. Lyrics में, गीत में सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट क्या है? तो, अ, इम्पॉर्टेंट एलिमेंट हमने बोला ना इन, इंसान के अपने इमोशन, तो हम कहेंगे सब्जेक्टिविटी। सब्जेक्टिविटी का मतलब होता है आत्मचेतना या आत्मीयता। क्या कह सकते हो? आत्मचेतना, अपने चेतना। तो इंसान अपने बारे में जो सोच के गीत गाता है that is known as a, ये इसकी एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट कहलाई जाती है, ठीक है, आ, जिसमें वो अपनी पर्सनल फीलिंग को एक्सप्लेन करता है। क्वेश्चन नंबर एटीन है आपका, The theme of the impersonal lyric, impersonal तो आप समझ ही गए, जो पर्सनल ना हो तो वो कौन से हो सकते हैं? पर्सनल वो होगा जो अपने भावनाओं को बताएगा, जो इम्पर्सनल है तो वो फेस्टिवल पे भी गा सकता है, मैरिज पे भी गा सकता है, पब्लिक इवेंट पे भी गा सकता है। तो all of these will be the right answer. I hope ये सब आपको क्लियर हो रहे होंगे। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number nineteenth. Let's have a look. देखिए, the poet who is best known for his dramatic monologue, वो कौन से पोइट हैं जो ड्रामेटिक मोनोलॉग के लिए बहुत माने जाते हैं? अगर आपने, आपको मैं वर्क बताऊं तो आपको याद आ जाएगा माई लास्ट डचेस, ये सबसे फेमस उनका मोनोलॉग रहा है। Yes, might be easier for you now to understand, he is your Robert Browning. क्या है? रॉबर्ट ब्राउनिंग। ये आपके कोर्स में भी है। नेक्स्ट चलते हैं Ulysses. Ulysses is a dramatic monologue which is written by, Ulysses किसने लिखी है? ये टेनिसन ने लिखी है, सबको पता है, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन जो आपके कोर्स में है। इन्होंने इसको पब्लिश किया था, आपको याद भी होना चाहिए कब पब्लिश किया था, 1842 में इन्होंने इस वर्क को पब्लिश किया था, और जिसको पहला ट्रू ड्रामेटिक मोनोलॉग भी कहा गया है। याद भी लिख लीजिए इसको, फर्स्ट ट्रू ड्रामेटिक मोनोलॉग, ठीक है। तो ये भी एक पॉइंट है जो आप ऐड ऑन कर सकते हैं इस क्वेश्चन के साथ। नेक्स्ट चलते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 21। ये भी आपको मैंने बैलेड, अगर आपको याद हो मैंने literary फॉर्म्स पे बैलेड एक्सप्लेन किया है बहुत डिटेल में, तो वहाँ से आपको समझ में आ गया होगा, और जिसने अभी तक नहीं देखा वो वहाँ जाके ज़रूर देखे प्लीज़। तो बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया है, then it will be easier for you to understand as well. देखिए बैलेड क्या है, बैलेड का मतलब होता है डांस सॉन्ग, मैंने सब बताया है वो from where it has been originated, everything सब बताया है, तो आपको कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है, आप वहाँ देख लीजिए, प्लेलिस्ट में बैलेड दिया है। Ballad is a dance song. Next है the wife of Usher's <clears throat> well. The wife of Usher's well is a form of, ये जो वाइफ ऑफ अशर्स वेल है ये एक ट्रेडिशनल बैलेड है, पहले समझ लीजिए ये एक ट्रेडिशनल बैलेड है, अभी समझाते हैं क्या है ये, जो कि कैटलॉग किया गया था एज चाइल्ड बैलेड 79, कैटलॉग किया गया था चाइल्ड बैलेड, ठीक है, 79, और नंबर दिया था 196, 196 इसको नंबर देके in Roud folk song index. ये एक यूरोपियन बैलेड है, तो European ballad have been generally classified, अगर हम बोले तो ये थ्री फेजेस में क्लासिफाइड होते हैं। यूरोपियन बैलेट्स। तो इनको अगर डिस्टिंग्विश किया जाए तो ये तीन फॉर्मेट में होते हैं। एक तो आपका हो जाता है ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल, दूसरा हो जाता है आपका ब्रॉड साइड, ब्रॉड साइड, और जो तीसरा है थर्ड वाला वो होता है आपका literary, literary, ठीक है। तो ये जो वाइफ ऑफ अशरवेल है ये ट्रेडिशनल है, ठीक है। I hope clear है, ये आपको उत्तर क्लियर हुआ होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है इन विच स्टेंजा, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन को देख लेते हैं। In which stanza from form in is Gray's elegy written in country churchyard written. तो ये जो आपको याद होगा, आपने पढ़ा भी होगा, ये जो ग्रे का है, ग्रे का मतलब है थॉमस ग्रे की बात चल रही है, जो यहाँ ग्रे दिया है he is your Thomas Gray, है ना। तो थॉमस ग्रे का जो है ना कंट्री चर्चयार्ड रिटर्न, तो इस, इसमें कौन से स्टेंजा में, वो कहता है कौन से स्टेम में, स्टेंजा में एलिगी रिटर्न है, एलिगी कौन से उसमें है। तो जो elegy written in country churchyard है ये एक हीरोइक स्टेंजा है। ये क्या है, एक हीरोइक स्टेंजा है, ठीक है। और आयम्बिक पेंटामीटर में लिखा गया है, जिसमें एक जैसा मेट्रिकल और स्ट्रक्चरल पैटर्न देखने को मिलता है। और आप कह सकते हैं ये बस इसमें इतना ही है, हीरोइक, हीरोइक, हीरोइक स्टेंजा है और आयम्बिक पेंटामीटर है जो एक ही पैटर्न में फॉलो करता हुआ दिखाई देता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं, that is your question number twenty fourth. Who is credited to have used the term stream of consciousness in his work, The Principles of Psychology? You must know it, क्योंकि stream of consciousness के ऊपर भी मैंने आपको प्लेलिस्ट में literary forms and terms समझाए थे। तो वहाँ मैंने आपको बताया था कि ये जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है, मैं थोड़ा सा आपको और इसको थोड़ा सा बता दूँ, it is an important question as well. जो ये, ये कॉइन तो किया था बाय अलेक्जेंडर बेन ने 1855 में, the senses and the intellectual में, लेकिन क्रेडिट ये किसको गया था? It was commonly जिसे हम बोले क्रेडिट मिला था विलियम जेम्स जी को। भले कह सकते हैं हम कि भाई कॉइन तो किसने किया था, Alexander Bain, B A I N, 1855 में, लेकिन इसका पूरा जो होल सोल क्रेडिट जाता है it goes to William James. और विलियम जेम्स को भी ये मिलता है जब वो अपना एक वर्क 1890 में उनका एक वर्क आता है प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी, उसमें। सो I hope <clears throat> ये क्लियर हुआ होगा आपको।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वैसे भी ये डिटेल में समझाया है तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं प्लेलिस्ट से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ पे चलते हैं। <clears throat> Let's have a look question number twenty fifth. इसमें ये बोलता है अ क्रिटिकल एक्सप्लेनेशन और interpretation of text specially in scripture. Bible में जो दिया गया है एक क्रिटिकल एक्सप्लेनेशन है और इंटरप्रिटेशन मतलब कि व्याख्या है, एक टेक्स्ट की व्याख्या है जो कि प्योर बाइबल से ली गई है स्पेशली, उसको कहते हैं exegesis. Exegesis, A option is the right answer. ठीक है, <clears throat> जिसको मतलब ये लिखा जो ये रिलीज स्पेशली इसको एक रिलीजियस पीस ऑफ राइटिंग कह सकते हैं हम। आप मतलब बहुत केयरफुल स्टडी के बाद इसको लिखा जाता है, तो that is exegesis. Next question है twenty six, a funny play for the theatre full of ridiculous situations. Ridiculous का मतलब आप जानते ही हैं, हास्यास्पद, <clears throat> तो मॉक जिसे हम कह सकते हैं। तो एक फनी प्ले थिएटर में जिसमें पूरी तरीके से सिचुएशंस क्या हो, हास्यास्पद हो, तो उसको हम बोलते हैं फार्स। तो फार्स कॉमनली वो होता है जो ऑडियंस को एंटरटेन करता है, ऐसी सिचुएशंस लाता है, कभी-कभी वो बढ़ा चढ़ा के बोलेगा, खर्चीले मतलब ज़्यादा दिखाएगा, हास्यास्पद रहेगा, एब्सर्डिटी दिखाएगा। तो these all are the situations which are been seen in the farce. अब देखिए फार्स आपके कोर्स में है literary term में, तो थोड़ा सा मैं इसके कुछ पॉइंट्स आपको बोल रही हूँ, तो आप हैंड टू हैंड लिख भी लीजिए। फार्स की अगर हम कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो ये एक फिजिकल ह्यूमर है, H U M O R. Humour में अपने मैंने आपको कहीं पर समझाया है कि चार टाइप के ह्यूमर होते हैं हमारी बॉडी में। फ्लूइड जैसे फ्लूइड है, ये हमारे माइंड को हेल्दी रखने का काम करते हैं। Yellow bile, black bile, filch मैंने लिखाया है, पढ़ाया है मैंने। इससे पहले कोई वीडियो है literary term पे, उसमें ह्यूमर करके आया था, तो वहाँ मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। ये डेलिबरेटली नॉनसेंस चीज़ों को बताता है, जैसे सटायर, पैरोडी, हास्य, मॉकरी, रियल लाइफ सिचुएशंस के ऊपर, लोगों के ऊपर, इवेंट्स के ऊपर। अनलाइकली हम कह सकते हैं ह्यूमरस इंस्टेंसेस, मिसकम्युनिकेशन हम कह सकते हैं, और बहुत ही ज़्यादा ल्यूडिसरस और बहुत ही ज़्यादा एग्जैगरेटेड कैरेक्टर्स इसमें दिखाए जाते हैं। ये कुछ फीचर्स हैं फार्स के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number twenty seventh, and that is your a particular type of style of lit-, a particular type or style of literature, art, film or music that you can recognize because of its special characteristics. देखिए कितनी बड़ी बात है, कोई भी एक पर्टिकुलर टाइप हो या कोई स्टाइल हो लिटरेचर का, या कोई आर्ट हो, या कोई फिल्म हो, या कोई म्यूज़िक हो, जो आप बिल्कुल पहचान सकें, और वो भी इसलिए क्योंकि उसके अंदर एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स है, इस वजह से। तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है genre. What we call it? Genre. तो जेनरी एक literary जेनरी है जो एक कैटेगरी है लिटरेचर, literary कॉम्पोजिशन की। पर्टिकुलर अगर हम बोले तो टाइप ऑफ इसमें लिटरेचर आ जाता है, पेंटिंग, म्यूज़िक, फिल्म या कोई और फॉर्म, आर्ट फॉर्म भी आ सकता है, जहां लोग उसको कंसिडर करते हैं एक क्लास के रूप में, क्योंकि उसके एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो जो most general genre in literature हैं वो कौन-कौन से हैं वो भी आपको आने चाहिए। वो है epic, tragedy, comedy, novel, short story, और they can all be put in a genres, prose और पोइट्री। तो I hope कि आपको क्लियर हो। हम हमेशा जब कोई वर्क पढ़ते हैं ऑथर का तो हम कहते हैं ना इसकी जेनरी ये है, that is what we are talking about. चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 पे चलते हैं। The term eucrasia refers to. Eucrasia, देखिए यूक्रेशिया का मतलब होता है a normal state of health. अब नॉर्मल स्टेट ऑफ हेल्थ वही आ गई जहां मैंने ये एक, मैं थोड़ा सा समझा दूं फिर उसके बाद बताते हैं। ये एक्चुअली हिपोपोटाम, ये एक हिपोक्रेटिक मेडिसिन के ऊपर ये बेस्ड है, हिपोक्रेटिक, ठीक है। ये माना जाता है कि बॉडी जो है वो एक, हम ये कह सकते हैं कि that for अगर हम चाहते हैं कि हमारा हेल्दी बॉडी हो तो उसके लिए हमको चार ह्यूमर की बहुत ज़रूरत पड़ती है जिससे वो बैलेंस रहे हमारी बॉडी के अंदर और वो हमको स्ट्रेंथ देता है ऑफ ईच ह्यूमर। मतलब जो हमारी बॉडी के अंदर तत्व हैं उनको, उनसे हमको हमारी बॉडी को क्या मिलती है, एक you know balancing मिलती है और वो स्ट्रेंथन करता है हर एक ह्यूमर। तो हर एक ह्यूमर अगर मैं बोलूँ तो हमने पढ़े थे हमारे प्रॉपर ब्लेंडिंग और बैलेंस करने के लिए चार ह्यूमर हैं। जब मैंने आपको इससे पहले वाले वीडियो में literary मैराथन सीरीज़ कराई होगी तो वहाँ मैंने ह्यूमर का जिक्र किया था। तो वहाँ मैंने बोला था हमारी बॉडी में ये बोला गया है कि चार प्रकार के ह्यूमर होने चाहिए जो हमारी बॉडी को संतुलित रखते हैं, हेल्दी रखते हैं। एक मैंने फ्लैच बताया होगा, एक मैंने येलो, एक yellow bile, black bile and blood. तो ये सब के सब हमारे बॉडी को क्या रखते हैं, संतुलित रखते हैं, ये हमने उसमें पढ़ा था। तो this is what the question is about. The term eucrasia का मतलब होता है a normal state of health. Is that clear? Now moving on to the next question, that is your 29th.
देखते हैं क्या है इसमें। A short description in verse or prose of a picturesque scene or incident, especially in rustic or pastoral life. एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन हो किसी भी वर्स का या किसी प्रोज का, एक पिक्चर सीन के फॉर्म में या कोई घटना के फॉर्म में, और जो स्पेशली एक देहाती जीवन को व्यतीत करता हुआ दिखाता हो, तो उसको क्या कहते हैं? तो ऐसे वर्क को हम कहते हैं, आपको याद होना चाहिए, दैट वर्क इज, देखिए यहाँ क्वेश्चन के ऑप्शन ही गलत डाल दिए, तो मैं आपको बता दूँ क्या होना चाहिए। आ, मैं डायरेक्टली आपको आंसर बता देती हूँ बिकॉज यहाँ options are given wrong, these all are options. अगर चलो हम मान भी लेते हैं ये तीन ऑप्शन दे रखे हैं, एक ऑप्शन हम मान लें, यहाँ प्लेटो की जगह मान लो आप, यहाँ पर क्या दिया है, idyll, I D Y L L, इसको लिख लीजिएगा, idyll, I D Y L L, idyll. तो आइडल का मतलब क्या है? रस्टिक लाइफ, एक डिस्क्रिप्टिव वर्क है, सिंपल डिस्क्रिप्टिव वर्क है पोइट्री का या प्रोज का, जो देहाती जीवन के बारे में बताता है। और वो ये सजेस्ट करता है कि एक मूड ऑफ पीस है, मतलब वहाँ के लोगों के अंदर एक शांति है और संतोष है, कंटेंटमेंट है, ठीक है। And today's last question is your thirtieth question, who was the first creator of idylls in Greece? तो आइडल्स इन ग्रीस का सबसे पहला क्रिएटर कौन था? तो ही वॉज थियोक्रिटस। थियोक्रिटस ये जो जन्म लिया था इन्होंने 300 बीसी में और ये 260 बीसी में मर जाते हैं। ये एक सिलिशियन पोइट थे, he was a Cilician poet, Cilician poet, okay. और इन्होंने क्रिएट किया था एंशियंट ग्रीक पेस्टोरल पोइट्री को। आप चाहे लिख लीजिए इन्होंने क्या किया था, एंशियंट ग्रीक, क्योंकि आइडल से पेस्टोरल आपको याद आ रहा होगा, तो ancient Greek pastoral poet, poetry को इन्होंने क्रिएट किया था। तो आई होप आप लोगों को सभी को ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लग रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको सब्सक्राइब कीजिए, और जिन्होंने अभी तक नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, इसको भूलिए मत। और आप अपने लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर देते रहें। ऐसा नहीं है कि आप नहीं दे रहे हैं, बहुत अच्छे कमेंट्स आते हैं, I am very thankful to you for that. और जहां आपको समझ में नहीं आया बेहिचक होकर आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, I am always ready to help you out there.
किसी को कोई संदेह हो किसी भी क्वेश्चन में, I am ready to help it. और आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इसकी रीच आप लोग शेयर करेंगे तो आपके बाद और इनको और आगे शेयर करेंगे, तो उतना एनालॉग यूट्यूब का इसको फीड ऑन करेगा। तो आप प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको सब्सक्राइब करके मेक इट कि इसको जल्दी से आप वन के तक कर दें। उसके बाद ये आगे भी बढ़ाना है। It's not we have to just stand by there, we have to move on further. और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी, अगर आप में से कोई बच्चे एन वी एस की तैयारी कर रहे हो या आप करना चाहते हो, then I am going to start the new batch of N V S. उसका मैं नोटिफिकेशन आप लोगों को डाल दूँगी, the date from where I am going to start the class. बाकी उससे, उससे रिलेटेड भी मैं मैराथन सीरीज स्टार्ट ज़रूर करूँगी। So I hope everybody is, आप लोगों की सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। So good luck for your preparation और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then, bye, have a good day.